देखिए, मुझे लगता है कि अमरोहा में सबसे ज्यादा होने की एक प्रमुख वजह वहाँ के जो विधायक थे, उत्तर प्रदेश के मंत्री थे, भारतीय क्रिकेट की एक बड़ी शख्सियत थे, चेतन चौहान का निधन भी है। तो उस नाते भी वहाँ टर्नआउट बाकी सीटों से ज्यादा है। ये उपचुनाव पर हम लोगों ने इस मंच पर कई बार चर्चा की है।
जी।
और तमाम जो हमारे मेहमान हैं वो अलग-अलग समयों पर हमारे साथ उन चर्चाओं में रहे हैं। जूही जी हैं, उमाशंकर जी हैं, अमित भाई हैं, विक्रम राव साहब हैं, धर्मी चौधरी जी हैं, सभी लोग रहे। आज मुझे एक नई चीज दिखाई देती है, वरना तो चर्चा पुराने बिंदुओं पर भी हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। भोजन आदमी रोज करता है, रोज ऊर्जा पाता है, तो बहस भी रोज हो जाएगी, कोई समस्या नहीं। लेकिन एक चीज नई मुझे दिखाई दी है, हम लोगों को भी थोड़ा बहुत तजुर्बा हो गया चुनाव देखते देखते। गाँव में, कस्बे में, तहसील, नई बात कह रहा हूँ, गाँव में, कस्बे में, तहसील में, ब्लॉक में विकास नहीं तो वोट नहीं, नाली नहीं तो वोट नहीं, सड़क नहीं तो वोट नहीं, खड़ंजा नहीं तो वोट नहीं, राशन कार्ड नहीं तो वोट नहीं, ऐसे पोस्टर होर्डिंग हम देखते रहे। थोड़ा टीवी वाले आ जाते थे, टीवी वाले नहीं थे तो अखबार वाले आ जाते थे, थोड़ा छप छपा जाता था, फोटो शोटो आ जाता था, और फिर तहसीलदार, पटवारी, एसडीएम, एडीएम इस टाइप के कारकुन जाते थे और समझा बुझा के कहते ठीक भैया चलो चलो वोट डालो, वोट डालो, वोट डालो। हमने यही देखा और विक्रम राव साहब ने भी यही देखा होगा उत्तर प्रदेश में, बाकी दुनिया जहाँ काम जानते नहीं। इस बार मैंने देखा कई स्थान ऐसे थे जहाँ ना नेता की सुनी, ना ब्यूरोक्रेट्स की सुनी, ना बाबू की सुनी, ना नेताजी की सुनी। इस बदलाव की आहट को हमारे राजनीतिक दलों के मित्रों ने सुना है या नहीं सुना? ये भारत के, उत्तर प्रदेश के बदलते हुए परिदृश्य में जो अपनी स्पाइनल कॉर्ड सीधी कर रहा है मतदाता, आप उसको देख पा रहे हैं या नहीं? यह भी आज बहस का मुद्दा है। आप टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं ले सकते मतदाता को। मैंने ऐसे बड़े-बड़े नेता देखे जो कहते भैया हम चुनाव लड़ना और जिताना जानते हैं। मुझे लगता है वो, वो परिदृश्य विदा हो रहा है।
रात जा रही है, नया सूर्योदय हो रहा है भारत के, उत्तर प्रदेश के लोकतंत्र पर। जहाँ यह बात नेताजी ने कह दी इसलिए सिर आँखों पर, या कलेक्टर ने कह दी इसलिए सिर आँखों पर, यह नहीं चलेगा ना। गाँव खुद देखेगा कि बात में दम है तो मानेगा, नहीं तो नहीं मानेगा। यह बड़ा ट्रेंड है। अन्यथा तो फोटो अपॉर्चुनिटी के बाद वोट पड़ ही जाता था, सभी दलों के नेता भी पहुँच जाते थे, अरे ना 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 प्रधान जी समझो, सब करवा देंगे, डालो वोट, वोट डालो। ये एक बदलाव है। और आज सारे दलों के प्रवक्ताओं को मैंने सुना, सबने कहा सात हम जीत रहे। अब इतनी तो सीटें भी नहीं, कुल सीटें हैं सात। लेकिन यह भी उचित है कि जब तक परिणाम ना आ जाए तब तक एक न एक शम्मा अंधेरे में जलाए रखिए, सुबह होने को है माहौल बनाए रखिए। माहौल तो बनाए रखो भाई। अस्पताल में है, डॉक्टर यही कहता है कि मरीज अच्छा है, दुआ करो आप लोग बाहर रहो, सब अच्छा होगा। अब जो होना होता वो हो ही जाता, फिर तो ठीक ही ठीक है। तो सांस है तो आस है, अच्छी बात है। आ, लेकिन तमाम पॉलिटिकल इश्यूज के साथ साथ मुझे लग रहा है ये एक बड़ा ट्रेंड है। और एक विषय यहाँ का नहीं है, लेकिन मेरे मन में है, वो बात भी आनी चाहिए। विक्रम राव साहब जैसे तजुर्बेकार लोग बैठे हैं, जूही सिंह हैं, चैतन्य हैं, बहुत प्रबुद्ध हैं, अमित भाई हैं, सब लोग। एक डाट, आज मैं एक आंकड़ा देख रहा था अभी शो में आने से पहले, उस आंकड़े ने भी मुझे क्षुब्ध किया। वो भारत की राजनीतिक व्यवस्था में जो सड़ांध है उस पर एक टिप्पणी है। कई बार मौन टिप्पणी बहुत घातक होती है। अमित पुरी तो सांख्यिकी के विद्वान हैं। 2015 में जब सब सरसज्ज था, कोरोना नाम का कोई जीव जंतु नहीं था, तो बिहार विधानसभा में अवैध रुपया पैसा ले जाते हुए 23 करोड़ रुपया पकड़ा था सरकारी एजेंसियों ने। कितना विक्रम राव साहब? 23 करोड़ है। और जब कोरोना में गरीब के जेब में एक रुपया नहीं बचा, पाँव में छाले पड़ गए, टूटी चप्पल मयस्सर नहीं हुई, कहा गया पूरे देश की अर्थव्यवस्था गड़बड़ हो गई, तो पैंसठ करोड़ रुपया सीज हुआ है। ये आंकड़ा देख रहे हैं, ये भारत की राजनीतिक व्यवस्था की ईमानदारी को कटघरे में लाके खड़ा कर देता है। और बातें हर आदमी सत्यनारायण कथा जैसी करता है कि ना ना देखिए हम तो गरीब को गणेश मानकर पूछते हैं, फलाना देवा का, कहां है गरीब और कहां है गणेश।
जब सब अच्छा था तो तेईस करोड़ पकड़ाए। जब रोटी को मोहताज हो गया गरीब तो ये पैंसठ करोड़ राजनेताओं की गाड़ियों में कहां से आए? और ये पैंसठ तो पकड़ाए हैं भैया, जो नहीं पकड़ाए उनका वॉल्यूम जानते हैं? कहना नहीं चाहता या मंच पर, लेकिन मेरा मन क्षुब्ध हुआ इसलिए मैं उत्तर प्रदेश से बिहार लिए गया आपको एक मिनट के लिए। और ये समस्या यहां की भी है, यहां भी छापा मार लो तो यहां भी वही मिलेगा। यहां कौन हरिश्चंद्र लड़ रहे सब? अरे किसी पार्टी के नेता अभिनेता के गाड़ी पकड़ लो, उसके नीचे गड्डी गड्डी मिलेंगी। बिना गड्डी वाला राजनीति कर कौन रहा, मुझे वो तो बताओ। वो किसी एक ऐसे आदमी को लाओ टीवी पर अपने साथ और बताओ कि अमिताभ जी ये आदमी पांच चुनाव लड़ चुका बिना गड्डी के, मैं पत्रकारिता छोड़ दूंगा। और आज तक किसी ने मुझे सोर्स ऑफ इनकम बताया नहीं कि ये पैसा आया कहां से, क्योंकि पेशा है समाज सेवा। आपके जीवन वृत्त में लिखा राजनेताओं के, कि काम क्या करते हैं, बोले समाज सेवा। गजब बात है। ये भी एक विषय है, मुझे लगता है इस पर भी चर्चा हो।